calculate the value of E0 cell, ठीक है, मैंने तुझे कोई cell दे दिया, अब simple, मैंने तुझे पेपर में क्या दिया, मैंने तुझे दिया, Zden two positive to the Zden, solid, aqueous, minus 0.76 volt, और दूसरा में तो जिए simple, अभी मैं, जो मैंने cell, अभी देखे, question series जब मैं लेके आँगा, उसमें मैं खाली इसी cell से deal नहीं करूँगा, मैं different type of cell लाँगा, अभी क्योंकि paper में जरूवत है, तो मैं concept की जरूवत है, सवाल की जरूवत है, concept जरूव हूँ अभी, ठीक है, देखे, यहाँ पर मैंने कहा किया, simple copper two positive से copper solid में गया, copper aqueous form में था, इसका भी मेरे पास क्या है, यह है मेरे पास, minus 0.34 volt, चले शो पलसका कर लेते हैं, देख बाई, मैंने कोई वैसे random data उठा है, random data उठा है, मैंने तीन method बता है, तीन method में मैंने पहल ठीक है, ठीक है, तो अब, इनोट of anode का मतलब मैंने क्या वदायता, अगर तुम anode सा deal के लिए तो इसका भी oxygen potential लेना है, और oxygen potential में से oxygen potential को यह करना है, माइनस करना है, बोले बड़ा बास्तों नहीं है, यह नहीं है, ठीक है, अब अगर तू anode का क्या लेग, oxygen potential लेगा, तो याद कर वो point, और selection of electrodes से मैं तुझे बताया था, क्या, क्या बताया था, मैं तुझे बताया था, value of e not rp से deal कर ले बस तू, ठीक है, अब यहाँ पर अगर तू देखेगा, तो यहाँ पर देख, copper solid में जा रहा है, इसका मतलब यह भी क्या है तेरे पास, e not reduction potential है, अगर मैं देख हूँ, तो यह भी जेड़ेंट टू पोजेशन किस में जा रहा है, जेड़ेंट सॉलिड में जा रहा है, इसका मतलब यह भी तेरे पास क्या है, इनॉट सेल है, कौन सा, यह भी मतलब e not rp है, ठीक है, लेकिन, अगर तो इस selection of electrode करना है, तो सी डी सी बात यह है, जिसक पास cathode का data है, लेकिन, अब अगर यह cathode पे जाएगा, तो पकाई यह किस पे जाएगा रहे, एनॉट पे जाएगा, लेकिन एनॉट के लिए मुझे चाहिए क्या, oxygen potential, तो oxygen potential को मैंने कल क्या डिफाइन किया था, simple होते दोनों opposite हैं, लेकिन magnitude का फरक होता है, तो यह क्या बन क्या आगा है अब की बार, पलस के 0.76 वोल्ट, बोलो भास समझ में आई हैं नहीं आई, अब इतना लंबा इतनी calculation करने की क्या जरुवत है, कोई जरुवत ही नहीं है, मैं simple क्या बोला, कि भाईया, E naught of cell क्या है, A naught, पलस के cathode, और A naught का क्या लेना है, O P, और cathode का क्या लेना है, R P, O P कितना है तेरे पास, 0.6 वोल्ट है, R P कितना है तेरे पास, 0.34 वोल्ट है, कितनी वैल्वा जाएगी, 1.10 वोल्ट, यहीं किसी भी electrochemical cell जो है, उस electrochemical cell में जब जैड देन और copper तू यूज करेगा, उसको full cell बनाएगा, उस ताम पर यह क्या निकल का लेगा तेरे प पड़ता, O P, 0.76 इसका भी क्या करना पड़ता, O P, अगर इसका O P करेगा तो यह कितना हो जाएगा, माइनस पहले है, माइनस के 0.34 वोल्ट हो जाएगा, तब भी तेरे पास क्या आएगा, 1.10 वोल्ट आएगा, डिपेंड तेरे उपर है, तरीके से कर ले, यह ट्रिक से कर ले, उत्तर दोनों से बरावर है,